शुक्रवार को दिग्रस शहर के करीब सात इलाकों में योगा भवन इमारतों का उद्घाटन समारोह संपन्न हुआ, जिसमें शिवसेना के विधायक संजय राठौड़ ने बतौर उद्घाटक शिरकत कर योगा भवनों का उद्घाटन किया। इस मौके पर शहर शिवसेना के पदाधिकारियों सहित शिवसेना के नगर सेवक, कार्यकर्ता और समर्थकों का भारी हुजूम नजर आया।
शुक्रवार को शहर के विभिन्न इलाकों में योगा भवन इमारतों का उद्घाटन समारोह संपन्न हुआ। इन सभी कार्यक्रमों में शिवसेना के विधायक संजय राठौड़ ने शिरकत कर योगा भवनों का लोकार्पण किया। इस मौके पर शहर शिवसेना के पदाधिकारियों सहित शिवसेना के नगर सेवक, कार्यकर्ता और समर्थकों का हुजूम नजर आया। मालूम हो कि शहर के देवनगर, विठ्ठल नगर, महेश नगर, मोती नगर, गुरुदेव नगर, पटगिलवार लेआउट, शीतला माता मंदिर और भारत नगर परिसर के योगा भवन का उद्घाटन संजय राठौड़ इनके हाथों किया गया। इस दौरान आयोजित विभिन्न परिसरों के योगा भवन उद्घाटन समारोह में संजय राठौड़ का उनके समर्थकों द्वारा उत्साह के साथ स्वागत सत्कार किया गया। इसी कड़ी में मोती नगर में नगर सेवक सैयद अकरम की अगुवाई में आयोजित उद्घाटन कार्यक्रम में शिरकत करने आए विधायक संजय राठौड़ का गर्मजोशी के साथ स्वागत किया गया। इस मौके पर नगर सेवक नूर मोहम्मद खान, केतन रत्न पारखी, नगर परिषद उपाध्यक्ष अजिंक्य मात्रे, संजीव चोपड़े, अरविंद मिश्रा, वजीर कोथमीरे, अफजल बेग आदि मान्यवर प्रमुख रूप से उपस्थित थे। जहां तक योगा भवन अथवा फंक्शन हॉल के लोकार्पण की बात है तो मोतीनगर वासियों के लिए ये बेहद स्वागत योग्य पहल है, क्योंकि यहाँ रहने वाले ज़्यादातर मजदूर पेशा तथा गरीब तबके के लोगों को शादी तथा अन्य सामाजिक कार्यक्रमों के आयोजन के एतबार से ये फंक्शन हॉल बेहद उपयुक्त साबित होगा। बहरहाल इस समारोह को संबोधित करते हुए संजय राठौड़ ने बीते दिनों उन पर पूजा चौहान आत्महत्या मामले में लगाए गए आरोपों को फिर से बेबुनियाद करार देते हुए इसे बीजेपी की साजिश करार दिया है और अपने दिग्रस आगमन पर लोगों से मिल रहे प्रतिसाद पर उन्होंने खुशी जाहिर की। लेकिन खुशी के जहाज पर सवार होकर जगह-जगह योगा भवनों का उद्घाटन करने पहुंचे विधायक संजय राठौड़ को और ना ही उनके समर्थकों को सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रहा। ये गौर करने वाली बात थी। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।